आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि MIUI 8 एज आ कस्टम रोम किसी भी फोन में हम उसे रूट कैसे करें तो चलिए दोस्तो आज का वीडियो देखते हैं किस तरीके से ये फ्लैस करना है कैसे रूट करना है तो नमस्कार दोस्तो मैं सबसे पहले तो आपके फोन में जो एक कस्टम रिकवरी होनी चाहिए डली वही तो मैं आपको यहां पर दिखा दे रहा हूं यह मोटो ई है और इसमें मैंने अभी MIUI 8 फ्लैस कर रखाए मिन इंस्टॉल कर रखा है तो इसका भी लिंक आपको डिस्क् MIUI 8 फ्लैस करना है इसका लिंक आपको डिस्क्रीशन में मिल जागा और दूस्तों आपको यह जो एक लिंक डिस्क्रीशन में मिलेगा कर लेना है और उसे sd card में रख लेना है और फोन को जो है so reboot to recovery कर लेना है तो दोस्तों इसके लिए दो मेथर्ड एक में directly है कि recovery में reboot करने के लिए और दूसरा अगर आपके पास यह नहीं है option तो आप इसमें volume down की and power button दबाके इसे bootloader में जाके वहां पर recovery सेलेक्ट करके आप recovery में जा सकते हैं तो यहां पर देख सकते हैं मैं अभी recovery mode में आ गया यहां और इसके बाद आपको यहां से ठीके दोस्तों तो आप यहां से install में जा सकते हैं और जहां भी आप इने storage में यह डाल रखा हुआ है इसके बाद आप अपने फोन को directly reboot कर सकते हैं और जिस्ट फोन को आप अपना I mean reboot कर लेजिए और आपके पास में root permission होगा और एक और inbuilt आप होगा super issue का दोस्तों अगर आपको वह कुछ दिक्क्त दे रहा है तो आप उसे play store से जाकर update कर सकते हैं और अपडेट करने के बाद में उसमें super issue binary आएगा binary countdown तो आप उसे binary हमाई डाल रखा है तो आपको root permission करना चाहिए क्योंकि काफी जूरी है सो दोस्तों आपको यहां पर देख सकते हैं मैंने और यहां पर आपको दिखा दे रहा हूं super issue file है ठीके दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए share कीजिए और जिहां दोस्तों कोई शुजाब है तो आप comment करने comment पर लिखे और यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया ह तो आप चैनल को subscribe कर लिजे मैं हर अपते आपके लिए एक वीडियो नए वीडियो लेकर आता हूँ धन्यवाद दोस्तों